हलो नमश्कार दोस्तों पिछले कई वर्षों से यह देखा जा रहा है कि दिल्ली जो देश की राजधानी है उसकी जो 26 जनवरी की जहाकी होती है जो हमारा टेबलो होता है उसको केंदर सरकार बार-बार रिजेक्ट कर रही है यह बात बताने योग्य है कि 26 जनवरी की जहाकी दिल्ली में ही होती है दिल्ली देश की राजधानी है इसके बावजूद तीन साल से लगातार 2022 में दिल्ली की जहाकी को रिजेक्ट किया गया 2023 में दिल्ली की जाकी को reject किया गया और अब 2024 की जाकी के लिए भी दिल्ली सरकार के proposal को reject कर दिया गया मैं बताना चाहता हूँ कि पिछले कुछ वर्षों से कौन से proposal हमारी तरफ से जा रहे है 2022 में resolve 75 करके topic था उसके उपर हमारा design दूसरे round की meeting में reject कर दिया गया 2023 में नारी शक्ती विशे था उसमें भी हमारा design reject कर दिया गया और 2024 में विक्सित भारत criteria था उस पर भी दिल्ली सरकार के idea को reject कर दिया गया आप कल कुछ भारती जन्ता पार्टी के लोग कह रहे थे कि वो तो topic पे depend करता है तो जो topic है जो विशे है वो केंदर सरकार ही देती है उस केंदर सरकार के विशे पे जो राज्य है वो अपनी जहाकी का proposal देते हैं design देते हैं 3D design देते हैं और केंदर सरकार उस proposal को लगबग बदलती भी है जितनी बार केंदर सरकार के हाँ meeting होती है उतनी बार उस design को वो लोग बदलते हैं और उनके सुझाओ के हिसाब से राज्य उसको बदलाव भी करते हैं तो ये तो कोई कहीं नहीं सकता कि ये design का competition होता ये कोई competition नहीं होता उन्होंने हमारे design में कुछ सुझाब दिये थे हमने वो सुझाओ मल दिये थे अगर वो और सुझाओ देते तो वो सुझाओं पर भी हम लोग विचार करते विकसित भारत विशेय पर क्या कहा जा सकता है कि भारत कैसे विकसित होगा शिक्षा और स्वास्त है व्यवस्थाओं से भारत शिक्षित होगा और दिल्ली सरकार ने अपने टेबलों के अंदर दिल्ली के स्कूल और दिल्ली के महला क्लिनिक्स के मॉडल को प्रपोज किया था और ये इत्वाक नहीं है, कि पंजाब सरकार के 26 जन्वरी की जھांकी को भी केंदर सरकार ने reject कर दिया है, हमारा मानना है कि ये दुरभावना वाला कदम है, और केंदर सरकार सिर्फ और सिर्फ आम आदमी पार्टी की सरकार्ओं से बदला लेने के लिए हमारी ज्हांकियों को रिजेक्ट करती है बहुत बहुत धन्यवाद आपका कोई प्रस्ट नहीं तो आप पूछ सकते हैं मैं बात आपकी माल लेता हूँ देश में कितने राज्यों को मौका दे सकते हैं नब्य को तीन साल में च्छेनवे राज्यों को मौका मिल सकता है अगर आप तीस ज्हांकी भी निकालते हैं किती ज्हांकियों निकालते हैं तो साथ को मौका मिल जाता है अगर बीज जहां की एक साल में निकलती है तो तीन साल में साथ राज्यों को मौका मिल सकता है राज्य तो साथ नहीं है मतलब हर दूसरे साल सभी राज्यों को मौका मिल सकता है तो केंद सरकार का जो लॉजिक है जो तर्क है वो एक कुतर्क देखिए मैंने ये पहले भी कहा था और मुझे लगता था कि LG साहब उसका स्वहम संज्यान अब तक ले लेंगे क्योंकि अखबार में लगातार छप रहा है 9 मार्च को मैं मंतरी बना मार्च के ही महिने में मैंने एक मीटिंग ली जिसके अंदर स्वास्ते सचेव डी जी एचेस और अन्य अधिकारी थे उस मीटिंग में हमने कहा मेरे निर्देश थे कि आप दवाईयों की, एक्विप्मेंट्स की और कंजूमेबल्स की एक आडिट कराईए यह आदेश बड़े साफ थे तीन अपरेल को वो आदेश मिनिट्स आफ मीटिंग में बनकर प्रकाशित भी हुए जुलाई में मेरे दफ्तर से दुबारा आदेश दिया गया कि यह जो आडिट के निर्देश में ने दिये हैं वो क्यों नहीं किये गए अब आप एक बात बताईए किसी चीज़ के अंदर गड़वड निकलती है जुलाई पचीज को और उस विभाग का मंतरी उस विभाग के सचिव को जो हैड अदेश देश दे चुका है कि आप आडिट कराईए अब मैं ही पूछना चाहता हूँ भारतिय जन्ता पाटी से एक अधिकारी को उसका मंतरी कह रहा है आप आडिट कराईए हो सकता है भूल गए हूँ दुबारा कहा गया तो भी नहीं कराई तिवारा कहा गया तो भी नहीं कराई और उसके अंदर गड़बड़ी निकलती है तो इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है मंतरी चाहता था कि गडबड़ी हो तो सामने आए अधिकारी चाहते थे कि गडबड़ी हो तो सामने ना आए तो क्या उस अधिकारी को निलंबित नहीं करना चाहिए मैं जानना चाहता हूं केंदर सरकार से एलजी साब से और अगर अब यह जांच होगी तो इस अधिकारी के रहते जिसने खुद आउडिट नहीं कराई क्या यह जांच हो पाएगी सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस्स ना करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए यूस 24